जय हिंद दोस्तों, मैं दिव्या लेकर आई हूँ एक ब्यूटीफुल डे आपकी एडवांस मेकअप क्लास का और आज की क्लास बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। समर सीजन में कैसे हम sweat proof, water proof makeup कर सकते हैं अपने क्लाइंट के लिए प्रोफेशनल हाई डेफिनेशन लुक देते हुए। तो काफ़ी डिटेल में सारी टेक्निक मैं आपको ब्रीफ करने वाली हूँ। सारी टेक्निक्स को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। कोई भी डाउट या क्वेश्चन होता है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा नई वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं सारी टेक्निक, सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूं, बट आपको इसका बेनिफिट तभी मिलेगा जब आप इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस करके आप हमें हमारे इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे पिक्स एंड वीडियो शेयर कर सकते हैं। उसमें कोई भी करेक्शन या इंप्रूवमेंट की जरूरत होती है तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। इससे आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट रह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की ये ब्यूटीफुल सी क्लास स्टार्ट करते हैं। मेरी क्लाइंट का स्किन ड्राई है, इसलिए क्लेंजिंग टोनिंग के बाद मैं यहाँ पर इनकी स्किन पे अच्छे से Embryolisse क्रीम एप्लीकेशन कर रही हूँ, जो प्राइमर का भी काम करेगा। अगर आपको ऑयली स्किन मिलती है तो क्लेंजिंग टोनिंग के बाद आप Recode का ऐश ऑफ बेस प्राइमर, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियोस में एप्लीकेशन किया है, वो यूज़ कर सकते हैं, या आप ड्राई स्किन पे भी टी जोन एरिया पे प्राइमर एप्लीकेशन कर सकते हैं। नाउ मैं इनका डार्क बेस सेलेक्ट कर रही हूँ, जो मैं स्किन के डार्कर एरिया से सेलेक्ट करूँगी। और यहाँ पर मैंने Huda Beauty का एम्ब्रेटी शेड फॉक्स फिलर फाउंडेशन का लिया है और ये शेड वार्म टोन में यानी कि येलो टोन में होता है, तो ये डायरेक्ट आपका कंसीलर बेस का काम करता है, यानी कि आपके फेस पे कंसीलिंग भी करेगा और आपको कवरेज भी देते हुए एक अच्छा सा इवन टोन स्किन में क्रिएट कर देगा। तो आपके लिए ये मल्टीपर्पजली काम करता है। तो एक लेयर में ही आपको कंसीलिंग भी मिल रहा है और आपको इनका एक डार्क बेस भी मिल जाता है। इसमें मैं फिंगर टिप एप्लीकेशन यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैंने ग्लव्स पहना हुआ है। आप चाहें तो अपना कंसीलर ब्रश या ब्लेंडर के साथ एप्लीकेशन कर सकते हैं। स्टिपलिंग टेक्निक आपने ज़रूर यूज़ करना है। फेयर फाउंडेशन नार्स का पंजाब शेड में यहाँ पर लूँगी और इसे मैं इनके हाईलाइटिंग एरिया या ओवरऑल फेस जैसे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट होती है उस पर पतली सी लेयर, इनकी लाइट लेयर में क्रिएट कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का फाउंडेशन ब्रश लिया है क्योंकि मैं प्रोडक्ट बहुत एक्सेस में नहीं लगाना चाहती हूँ। तो दो ड्रॉप फाउंडेशन मैंने लिए हैं और दो ड्रॉप फाउंडेशन आप देख सकते हैं नार्स के कितने ज़्यादा अच्छे से इनके फेस को कवर कर रहे हैं। तो आपने प्रोडक्ट क्वांटिटी का भी ध्यान रखना है, एक्सेस में प्रोडक्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी आप अच्छे लग्जरी ब्रांड के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो उनकी मिनिमम क्वांटिटी भी आपको बहुत अच्छी कवरेज देती है। और नार्स का जो ये फाउंडेशन है ये बहुत डूई फिनिश देता है। तो Huda Beauty अगर आपको बहुत ज़्यादा कवरेज की रिक्वायरमेंट है उसमें आप रख सकते हैं, उसके तीनों शेड रख सकते हैं, डार्क, मीडियम, लाइट। और नार्स आपको डूई फिनिश देता है। तो दोनों का कॉम्बिनेशन अगर मैं अपने क्लाइंट के फेस पे करती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा एच डी ग्लो डुई बेस मिल जाता है, जैसे क्लाइंट की रिक्वायरमेंट होती है, कवरेज भी हो जाए और बहुत ज़्यादा आपका बेस जो है वो लेयर या केकी लुक में ना लगे। अच्छे से वेट ब्लेंडर के साथ मैं इसे स्टिपल करते हुए सेटल डाउन कर रही हूँ और इस टेक्निक के साथ हमारा ये टू लेयर फाउंडेशन कंप्लीट हो जाएगा। नाउ हाईलाइटिंग के लिए यहाँ पर मैं टार्ट का twenty nine sixteen N basically shade है, ट्वेंटी नाइन एन शेड हम मीडियम स्किन के ले लेते हैं, तो सिक्सटीन एन मैंने शेड लिया है यहाँ पर शेप टेप कंसीलर का टार्ट का, और इसे सिर्फ मैं हाईलाइटिंग पॉइंट्स पे दे रही हूँ जो हमें बहुत ज़्यादा ब्राइटर दिखाने होते हैं। और इसे भी हम डिपॉजिट करते हुए, जैसे मैं हमेशा बोलती हूँ, हाईलाइटिंग एरिया पे लाइट कलर को हमने अच्छे से वेट ब्लेंडर के साथ डिपॉजिट करना है और अच्छे से आपने इसे सेटल डाउन कर देना है। तो बहुत लाइट हैंड के साथ स्मॉल स्ट्रोक्स में आपने काम करना है। अगर आपको लगता है कि टार्ट कंसीलर, क्योंकि देखो हम गर्मी में काम कर रहे हैं, मैं समर मेकअप आपको सिखा रही हूँ, तो समर्स में क्या होता है फाउंडेशन बहुत जल्दी फ़ैन या एसी के नीचे ड्राई हो रहे होते हैं, तो यहाँ पर आप बीच बीच में अपना हाइड्रेटिंग स्प्रे जो होता है वो स्प्रे करने के बाद दोबारा से स्टिपलिंग कर सकते हैं। नेक के भी ये कुछ हमारे हाईलाइटिंग पॉइंट है, क्योंकि इनका डीप नेक है, तो ये हम अपने अच्छे से ईयर के नीचे से जो हमारी बोन आती है, कॉलर बोन है, कीवलेज के ऊपर जो लाइन है, इसको हाईलाइट करेंगे और इसे भी वेट ब्लेंडर के साथ अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। तो आपने नेक का भी पूरा अच्छे से ध्यान रखना है। अगर क्लाइंट का डीप नेक है तो आपने नेक की भी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ हाईलाइटिंग एंड कॉन्टूरिंग करनी है, तभी हम professional and advance makeup artist कहलाते हैं। तो अच्छे से नेक कंप्लीट करते हुए पाउडर लॉकिंग यहाँ पर आर सी एम ए के पाउडर के साथ मैंने लाइट प्लेसिंग करके फिर बफिंग करके इसे स्प्रेड कर रही हूँ। एंड then उसके बाद मैंने पाउडर लॉकिंग के बाद पैनकेक फाउंडेशन मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, क्रायोलान प्रोफेशनल का आइवरी टू, जो बहुत फेयर शेड है। इसके लिए ये भी माइक्रो पिगमेंटेड है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि आपको केके करेगा, पर ये आपके समर्स के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। तो अकॉर्डिंग टू फेस रिक्वायरमेंट आप फाइव पिंच इसका पाउडर बना के ले लीजिए एक बाउल में। इसमें आप इल्यूमिनेटिंग पाउडर यानी कि जो शाइनी पिगमेंट पाउडर है वाइट ले सकते हैं, ये थोड़ा सा गोल्डनिश इफेक्ट में है, जो हमें जैसे हमारा जो पैनकेक होता है ये क्या होता है मैट फिनिश देता है। तो इस तरीके से आप अपने हाइलाइटर को या पिगमेंट पाउडर को अगर उसमें मिलाते हैं तो वो आपको मैट फिनिश के बजाय डूई फिनिश देगा। आपने ध्यान रखना ये चीज़ आपने बहुत ज़्यादा हेयरी फेस के लिए और ओपन पोर्स के लिए बिल्कुल नहीं करना। ओपन पोर्स और हेयरी फेस पे जितना आप मैट फिनिश लुक रखेंगे उतना अच्छा है। पहले अपने पाउडर में सारे पिगमेंट को अच्छे से मिक्स करना है। नाउ एक से दो ढक्कन आपने पानी डालना है इसमें अच्छे से फैन ब्रश से घोलते हुए, और एक साइड से आपने ब्रश को अच्छे से क्लीन कर देना है और नेक्स्ट साइड से आपने इसे अप्लाई करना है। तो बहुत थिन लेयर आप अप्लाई करेंगे, जहाँ पर आपको ज़्यादा फेयर लुक दिखाना है वहाँ पर आप दो लेयर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले आपने इसे अप्लाई करना है, पहले से ही बहुत अच्छा डैम ब्लेंडर आपने रेडी रखना है और इसे एप्लीकेशन करते ही आपने अच्छे से अपने ब्लेंडर के साथ स्टिपल सॉफ्ट स्टिपलिंग करते हुए सेटल डाउन कर देना है। तो बहुत अच्छा टेक्निक है। आप ये सेम टेक्निक चाहो तो प्राइमर के बाद पहले करके उसके ऊपर बेस बना सकते हो और आप चाहो तो अपना बेस डन करने के बाद लास्ट में इस तरीके से दे सकते हो। तो जैसे आउटडोर फंक्शन है या कहीं एसी अवेलेबल नहीं होता कुछ जगहों पे, तो आप इस तरीके से अपने पैनकेक से अपने फाउंडेशन को एयर ब्रश फिनिश देते हुए लॉक कर सकते हो। यहाँ पर मैंने लाइट ऑफ करके आपको दिखाया पैनकेक का एप्लीकेशन, सो दैट आपको पता रहे कि कम लाइट में आपने कितना लगाना है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। तो यहाँ पर मैंने आइवरी टू शेड लिया है इनके लिए, जो मे बी जहाँ पर कम लाइट है वहाँ पर बहुत ज़्यादा वाइट दिखेगा, तो आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। बट जैसे जैसे लाइट बढ़ती जाएंगी ये नेचुरल दिखेगा। तो डिपेंड आप पे करता है कि कई बार हम मेकअप जो करते हैं, काफ़ी सारी बार होता है कि आप जैसे गांव में या घर में मेकअप करते हैं तो वहाँ पर आपको लाइटिंग सिस्टम इतना अच्छा नहीं मिलता, पर आपने पैनकेक फाउंडेशन लगाने में डरना नहीं है। अगर ब्राइड हमारी या हमारा क्लाइंट लाइटिंग में जाएगा तो उसका फेस नेचुरल लगेगा। जैसे आपने देखा कि ऑफ लाइट में ये फेस कितना वाइट दिख रहा था, बट अभी सारी लाइटिंग में ये नेचुरल दिखने लग गया। तो पतला सा लेयर लगाया, ऐसे डरने वाली कोई बात नहीं है। और इसके ऊपर अब मैं डुई हाईलाइटिंग कर रही हूँ, बट आपने ध्यान रखना है पैनकेक को आपने अच्छे से सुखाना है और जब आप पैनकेक के एप्लीकेशन कर रहे हो उस टाइम पे आपने फ़ैन ऑफ कर देना, सो दैट आपका पैनकेक जल्दी से ड्राई ना हो। जब वो स-, आपका सेटल डाउन हो जाए, यानी कि ब्लेंडर से आप अच्छे से ब्लेंड कर दो, तभी आपने फ़ैन चलाना है। उसके बाद आपका पाउडर कॉन्टूर, पाउडर हाईलाइटिंग, जिसे मैं हमेशा अपनी वीडियोस में डीप थ्री डी कॉन्टूरिंग करके दिखाती हूँ, इस तरीके से आप कर सकते हैं। और पैनकेक के ऊपर जब आप अपना पाउडर हाईलाइटिंग, पाउडर कॉन्टूरिंग करते हैं तो वो भी अच्छे से लास्ट करता है, वाटरप्रूफ हो जाता है। तो आपका oily to dry skin, sometime काफ़ी सारे क्वेश्चंस मुझे स्टूडेंट्स करते हैं कि पैनकेक तो सिर्फ ऑयली स्किन के लिए होता है, ड्राई स्किन के लिए नहीं होता। तो आप इस तरीके से अगर ड्राई स्किन पे भी यूज़ करेंगे तो समर वेदर के लिए, स्वेटिंग में या जैसे बारिश होती है उस वेदर में आपका मेकअप एकदम हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ रहेगा। और जैसे मैंने यहाँ पर नार्स और Huda Beauty के फाउंडेशन यूज़ करे हैं, आप जो भी ब्रांड आपके पास अवेलेबल है उस ब्रांड का फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। दो से तीन लेयर आप लगा सकते हैं। बस आपने ध्यान रखना है कि जो आपका टेक्सचर है फाउंडेशन का वो थोड़ा सा मैट साइड में हो और ऑयल को कंट्रोल करे, स्वेट को कंट्रोल करे। पाउडर लॉकिंग आपने अच्छे से करना है और उसके बाद आपने पैनकेक एप्लीकेशन करना है। देन यहाँ पर अपने ब्लशर को कंप्लीट करते हुए आप मेकअप फिक्सर के साथ अपने बेस को लॉक कीजिए। आज की क्लास में मैंने आपको अच्छे से वाटरप्रूफ बेस एप्लीकेशन सिखाया है। अपकमिंग वीडियोस में मैं आपके लिए इनके कंप्लीट आई मेकअप की वीडियो और लिपस्टिक एप्लीकेशन की वीडियो लेकर आऊँगी। तो होप दोस्तों हमेशा की तरह आज की क्लास भी आपको अच्छी लगी हो, इसमें आपने बहुत कुछ नया सीखा हो। कुछ भी नया सीखा है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। कोई डाउट या क्वेश्चन होता है वो भी आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। आने वाली वीडियोस में क्या नया सीखना चाहते हैं वो भी बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा नई वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए। लाइक शेयर कमेंट। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।